Binomial के बिल्कुल लास्ट में, क्योंकि हम लोगों ने बहुत सारे सेशन इस पे लिए हैं और हर एक सेक्शन पे कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट दिया है, उसी को आगे बढ़ाते हुए बिल्कुल लास्ट में हम लोग लार्जेस्ट टर्म कैसे फाइंड करते हैं जब x की वैल्यू दी गई हो इस एक्सपेंशन में, तो हम लोग शॉर्टकट इसका देखेंगे, उसी शॉर्टकट के बेस पर हम लोग क्वेश्चंस लगाएंगे। तो in the expansion of one plus x की power n where x is equal to something like a, तो r की वैल्यू हम लोग फाइंड करेंगे। यहाँ पे Greatest Term निकालना है, तो mod x n plus one और मॉड x plus one, ठीक है। अब कैसे अप्लाई करेंगे इस चीज़ को, हम लोग एक क्वेश्चन के हेल्प से हम लोग देखेंगे तो उससे ज़्यादा समझ में आएगा हम लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया four x four plus two x की पावर फोर्टी नाइन, तो हम लोग सबसे पहले करेंगे वन प्लस एक्स की पावर एन के फॉर्म बनाएंगे, वन प्लस एक्स की पावर एन, तो इसका जो जो भी कांस्टेंट यहाँ रहेगा उसको कॉमन ले लेंगे। तो फोर की power forty nine one plus two x upon four की पावर फोर्टी नाइन, ठीक है। बेसिकली हमने एक क्वेश्चन ऐसा लिया ही है कि आपको किस तरीके से अप्लाई करना है, कोई भी सिचुएशन हो आप फाइंड कर पाए। अगर ऐसा था तो कुछ करना ही नहीं था आपको, ऐसा है तो आपको ऐसा करना पड़ेगा। इसको हम लोग कैपिटल एक्स कंसीडर कर रहे हैं, तो कैपिटल एक्स, तो ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे हम लोग, तो पूरे को मॉड ले लेंगे two x by four, divide कर सकते हैं इसको एन प्लस वन, तो ये एन है हमारा forty nine plus one upon two x plus upon four की मॉड और प्लस वन। यहाँ पे मैं एक्स दिया गया है, स्मॉल एक्स की वैल्यू वन बाई थ्री, ये हमारा आर आने वाला है, तो इसमें x की वैल्यू रख देंगे। मॉड का बेसिकली हमारा मेन रीजन है कि आर पॉजिटिव आए, नेगेटिव ना आए। यहाँ पे यार निगेटिव टर्म भी दे सकते थे, इसलिए मॉड लगा दिया गया। ये तो टू से टू कट गया, x by two, तो x की जगह हम वन बाई थ्री रख देते हैं, x की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी हमने बेसिकली, ठीक। फिफ्टी हो गया, यहाँ पे one by six plus one, ये वन बाई सिक्स आ जाएगा, तो आप फिफ्टी बाई सिक्स और सेवन बाई सिक्स, तो फिफ्टी बाई सेवन ये हम लोग डिवाइड करेंगे तो सेवन पॉइंट वन और समथिंग, अब हम लोग क्या करने वाले हैं आगे, उसको हम लोग डिफाइन करने वाले हैं। आर की वैल्यू दो टाइप से हो सकती है। एग्जाम्पल में इस ट्रिक को लगाने के बाद आर की वैल्यू दो टाइप की आ सकती है। जैसे एग्जाम्पल में आर की वैल्यू फोर I, are की वैल्यू फाइव I, are की वैल्यू नाइन आई, तो मतलब ये इंटीजर टाइप की आई, इंटीजर टाइप। जब आपने सॉल्व किया इंटीजर टाइप की आ गई। आर की वैल्यू जैसे एग्जाम्पल में यहाँ आई थी सेवन पॉइंट फाइव आ सकती है, नाइन पॉइंट थ्री आ सकती है, टू पॉइंट थ्री या फोर जो भी आ सकती है, तो फ्रैक्शन में आ गई। तो दो तरीके की, या तो पूरा सॉल्व किया आपने, फॉर्मूला लगाया, ट्रिक्स लगाई ये वाली, आर बराबर mod x n plus one upon mod x plus one. तो कभी कभी इस तरीके से बनेगा, कभी कभी इस तरीके से। तो जब इस तरीके से बनेगा तो दो टर्म होंगे, टी फोर और टी फाइव, यहाँ पर टी फाइव टी सिक्स, यहाँ पर टी नाइन और टी टेन। आप समझ ही गए होंगे। तो इंटीजर आएगी तो वो वाला वही पद और एक उससे आगे वाला, दो टर्म्स कैसे होंगे, लार्जेस्ट होंगे। फ्रैक्शन में आई टी, इसका integer part seven point five और प्लस वन टी एट, कहने का मतलब इससे आगे वाला नेक्स्ट, इसके नेक्स्ट क्या होगा, सेवन पॉइंट फाइव के नेक्स्ट क्या होगा, टी एट। यहाँ पर इसका integer part nine point three plus one, तो क्या आ गया टी टेन। या ऐसा नहीं कर पाते तो हमने बोला इसका नेक्स्ट, इसका नेक्स्ट नाइन पॉइंट थ्री का नेक्स्ट क्या होगा, टेन होगा, क्योंकि फ्रैक्शन में कभी भी टर्म नहीं होते हैं, ढाई टर्म नहीं होता है, डेढ़ नहीं होता है, पौने चार नहीं होता है, चार पाँच छः सात। तो इसके नेक्स्ट में कौन होगा, थर्ड। तो यहाँ पर सिंगल होंगे, यहाँ पर डबल होंगे। तो अभी हमने फॉर्मूला यहाँ लगाया था, फोर की पावर फोर्टी नाइन बाहर ले लिया था, one plus two x by four की पावर फोर्टी नाइन। तो आर की वैल्यू जब कैलकुलेट की तो सेवन पॉइंट वन आया। तो हमें टी एट निकालना, क्या निकालना है, ये हमारा लार्जेस्ट टर्म होगा, ये लार्जेस्ट टर्म है टी एट। वहाँ पे ऑप्शन में सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। इस बार जो क्वेश्चन लिया है उस उस क्वेश्चन में हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो आर की वैल्यू इंटीजर आ रही थी, एक ऐसा क्वेश्चन उठाया है कि आर की वैल्यू इंटीजर आए। तो यहाँ पे देखें आपके सामने है थ्री माइनस फाइव एक्स की पावर फिफ्टीन, जहाँ पे एक्स वन बाई फाइव है, ठीक है। ये कैलकुलेशन मैं इसलिए किया है कि एक बार मेथड को हम लोग एक्सप्लेन कर चुके हैं, तो आपका जैसे टाइम बचे देख लेते हैं एक बार ब्रीफली हम लोग देखते हैं। ये लिया गया, हमने बताया था कि हमेशा यहाँ वन बनाएंगे, तो इसलिए हमने थ्री की पावर फिफ्टीन को हटा दिया, इस फॉर्म में आ गया। हमने बोला इसको कैपिटल एक्स मानते हैं, तो मॉड के अंदर पूरा विद साइन, ये देखिए यहाँ पर पूरा विद साइन यहाँ रखा गया है। ये हमारा एन है तो एन की जगह एन प्लस वन रख दिया गया, यहाँ मॉड एक्स प्लस वन है।
स्मॉल एक्स जो दिया गया वो वन बाई फाइव है। मॉड का मतलब है कि निगेटिव कंसीडर नहीं करते, पॉजिटिव वैल्यू जाती है। तो फाइव बाई थ्री एक्स की जगह वन बाई फाइव, ये फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन हो गया। यहाँ पर भी फाइव बाई थ्री, यहाँ पे नीचे वही जो स्टेप लिया गया है, तो five by three into one by five, इसको फाइव से फाइव कैंसिल, फाइव से five cancel, sixteen by three, यहाँ पे one by basically one by three आ गया था, one by three plus one तो ये फोर बाई थ्री हो जाए, थ्री से थ्री कैंसिल, तो sixteen by four that is four. तो हमने बोला आर की वैल्यू या तो आपको फ्रैक्शन मिलेगी या आपको क्या मिलेगा, इंटीजर। तो यहाँ पे इंटीजर मिला, आर की वैल्यू इंटीजर मिली, तो यानी कि दो टर्म हमारे कंसीडर हो गए, जो भी वैल्यू मिली है वही, यानी टी फोर और टी फाइव, ठीक है, ये न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट होंगे। अभी हम लोग ऑप्शन मैच कराने के लिए आगे देखते हैं कि न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म की वैल्यू कैसे निकालेंगे। अभी हम लोगों ने टर्म देखे थे कि कौन सा टर्म मिल रहे हैं, तो हमें पता चला कि यहाँ पे फोर्थ और फिफ्थ टर्म मिल रहे हैं। हमने <clears throat> जब आर की वैल्यू कैलकुलेट की थी तो यहाँ पे थ्री की थ्री को बाहर लिया था, थ्री की पावर फिफ्टीन बाहर आया था। बट जब न्यूमेरिकली टर्म्स आप कैलकुलेट करेंगे, न्यूमेरिक मतलब वैल्यू क्या है, तब आपको एक्सपेंसेस जैसा दिया गया वैसा ही लेंगे। अब हमें चौथा पद और पांचवा पद यहाँ निकालना है, तो जैसा कि पिछले ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि जब भी फोर्थ टर्म निकालेंगे तो फिफ्टीन सी इससे कम थ्री, थ्री की पावर इसका इसका difference fifteen minus three minus five x की पावर थ्री, ऐसे ही हमने यहाँ पर भी ये निकाल लिया। अब x की वैल्यू हम यहाँ रखने वाले हैं, ये आपके सामने करने कर रहे हैं। फिफ्टीन सी थ्री, थ्री की पावर ट्वेल्व हो गया और minus five into one by five की पावर थ्री, तो ये कटने वाला है, माइनस वन की पावर थ्री कैसा निगेटिव आने वाला है, तो ये आएगा माइनस फिफ्टीन सी थ्री और थ्री की पावर ट्वेल्व। अब इस वाले में देखते हैं हम लोग यहाँ पे रखते हैं फिफ्टीन सी फोर, थ्री की पावर यहाँ पे डिफरेंस किया इलेवन आया और five into one by five की पावर फोर, ये कट गया, ये पॉजिटिव आया, तो इसका वैल्यू आया फिफ्टीन सी फोर और थ्री की पावर इलेवन। तो बेसिकली देखा जाए तो कौन सा मैच किया, इनमें से कोई मैच नहीं कर रहा है, कौन सा हो जाएगा, है नन ऑफ these. तो हम लोगों ने क्या किया, दोनों टर्म को सॉल्व किया। अब हम लोग यहाँ पहुंच गए, अब हम लोग ऑप्शन पे देखते हैं, तो अभी एक भी ऑप्शन मैच नहीं कर रहे हैं। न्यूमेरिक का मतलब होता है जैसे कि न्यूमेरिक वैल्यू, तो numeric value of two is two, कोई दिक्कत नहीं। न्यूमेरिक वैल्यू ऑफ Minus two is also two. तो न्यूमेरिक वैल्यू जो होगी वहां पर माइनस और प्लस में कोई डिफरेंस नहीं होता है, हमें उसका मैग्नीट्यूड चाहिए। तो पहली बात तो ये जब माइनस आ रहा है तो मैग्नीट्यूड वाइज देखेंगे तो इसका साइन कंसीडर नहीं करेंगे। Fifteen C three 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 की पावर ट्वेल्व हो गया। न्यूमेरिकली चाहिए हमें, क्या क्या चाहिए? न्यूमेरिकली। इस टर्म इस इस वर्ड को ध्यान दें। अब हमें ऑप्शन मैच कराना है, तो एन सी आर बराबर N C N minus R भी एक प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी, यहाँ लगाएंगे तो फिफ्टीन सी ट्वेल्व इससे ही घटाएंगे ट्वेल्व और थ्री की पावर ट्वेल्व, तो अब हमारा option fifteen C twelve C option match कर जाएगा। तो यहाँ पर लास्ट पॉइंट पर जो हमने अभी डिस्कस किया, लास्ट पॉइंट पे जो कंफ्यूजन हो सकता था उस चीज़ को सही कर लें। न्यूमेरिकली वैल्यू क्या होती है, ऑप्शन को ऐसे मैच करा रहे हैं, ये आपको ध्यान रखना है बहुत ही ज़्यादा।